बिलासपुर में एक किसान युवक ने अपनी पत्नी की गला घोंटकर हत्या कर दी, फिर उससे परिजन को गुमराह कर पत्नी की पेट दर्द से मौत होने की जानकारी दी। शव को जलाने के लिए शमशान भी ले गया। जब मायके वालों को बेटी की मौत की खबर मिली तो मौके पर पहुंच गए और शव को जलाने से रोक दिया और पुलिस बुला ली। शव का पोस्टमार्टम कराने के बाद हत्या का मामला सामने आया। तब पुलिस ने आरोपी पर केस दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया। तखतपुर क्षेत्र के साल्हेकापा में रहने वाला वीरेंद्र निषाद पत्नी कांति निषाद के साथ रहता था। बीते 25 जून की रात उसकी पत्नी की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी। दूसरे दिन सुबह उसने अपने परिजन और गांव वालों को बताया कि उसकी पत्नी की पेट दर्द से मौत हो गई है। उसने आनन फानन में अंतिम संस्कार की तैयारी भी कर ली और मायके वालों को घटना की जानकारी नहीं दी। शव जलाने की तैयारी थी, तभी वहां मायके वाले पहुंच गए और दाह संस्कार पर आपत्ति जताते हुए पुलिस को बुला ली। जब मायके वालों को अपनी बेटी की मौत की खबर मिली तब वे तत्काल गांव पहुंच गए। उन्होंने शमशान घाट पहुंचकर शव को जलाने से रोक दिया। उनका कहना था कि उन्हें मौत की जानकारी क्यों नहीं दी गई। जब परिजनों ने शव को देखा तब उसके गले में सर्कल के निशान थे। उन्होंने तत्काल पुलिस को इसकी सूचना दी। गांव पहुंची पुलिस ने पंचनामा के बाद शव का पोस्टमार्टम कराया। पीएम रिपोर्ट में सिर में चोट और गला दबाकर हत्या करने का मामला सामने आया। आरोपी पति वीरेंद्र को हिरासत में ले लिया गया था। पहले उसने बताया कि घटना की रात वो शराब पीकर घर पहुंचा। शराब पीने की वजह से पत्नी ने उसे साथ सोने से मना कर दिया। इसके बाद वो सोफे पर सो गई। सुबह उसकी लाश फंदे पर लटकती मिली, लेकिन जब पीएम रिपोर्ट आया तब पुलिस ने उससे सख्ती से पूछताछ शुरू की।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।